गाइस, मेरा नाम है सुमित कुमार, आप देख रहे हैं boost yourself we inform you better. तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक नई अप्रेंटिसशिप की नोटिफिकेशन जो कि HPCL की तरफ से ही निकाली गई है। तो जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Visakh Refinery Recruitment 2022 की, यानी कि विशाखापट्टनम में जो रिफाइनरी है HPCL की, वहाँ पर वैकेंसी निकाली हुई है। ठीक है, ये भी एक अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है जहाँ पर 100 पोस्ट निकाली गई है, वो भी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी और डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस में। तो चलिए अब बात करता हूँ इस नोटिफिकेशन की। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है Hindustan Petroleum Corporation Limited Visakh Refinery engagement of graduate apprentice trainee engineering as per the apprentice act 1961। इस नोटिफिकेशन को थोड़ा स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है Visakh refinery propose to engage 100 number of the graduate apprentice trainee, यानी कि यहाँ पर ग्रेजुएट अप्रेंटिस ट्रेनी की 100 वैकेंसी निकाली गई है। चलिए अब बात करते हैं इसके लास्ट डेट की। तो इसके लास्ट डेट जो रखी गई है वो 14 जनवरी 2022 रखी गई है। ठीक है, ये एप्लीकेशन जो है वो आज से ही चालू हुआ है, यानी कि 7 जनवरी 2022 से। तो जितना जल्दी हो सके आप इसको भर दीजिए। तो चलिए अब बात करते हैं डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस की कि कौन कौन सी ब्रांचेस है वो HPCL apprenticeship के लिए एलिजिबल है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ mechanical engineering, electrical and electronics और chemical engineering, civil engineering, instrumentation engineering, materials engineering, safety engineering, computer science and engineering, IT, electronics and communication engineering, architecture और कैटरिंग टेक्नोलॉजी, ठीक है, civil environmental, communication and computer engineering. तो इस प्रकार से आप वीडियो में देख सकते हैं कि बहुत ढेर सारी ब्रांचेस हैं और इन ब्रांचेस से जो भी लोग बिलोंग करते हैं वो HPCL का फॉर्म भर सकते हैं, जो कि 2022 में निकला हुआ है। ठीक है, तो इस प्रकार से इस नोटिफिकेशन का जो पीडीएफ है मैं अपनी लिंक में दे दूंगा, वहां पर आप जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में होगी। और इस नोटिफिकेशन में आपको 25,000 पर मंथ भी मिल रहा है, जो कि पहली जो अप्रेंटिसशिप निकली थी HPCL की तरफ से उसमें भी 25,000 ही मिल रहा था। तो इस प्रकार से आप पॉज करके अपनी ब्रांच को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं उस पीडीएफ में मैंने ये पीडीएफ ऑलरेडी दे रखी है वहाँ पर। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि stream who have completed engineering graduate after 1/4/2019 onwards are eligible to apply। मतलब जिन्होंने 1 अप्रैल 2019 के बाद अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है वो लोग केवल अप्लाई कर सकते हैं इसमें। और जो भी कैंडिडेट है जिन्होंने 1 अप्रैल 2019 के पहले अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा है वो एलिजिबल नहीं है इसमें। तो चलिए एक मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की हम लोग बात कर लेते हैं। यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि जो कैंडिडेट्स एक साल का अपना एक्सपीरियंस अप्रेंटिसशिप के रूप में कहीं पे भी कर चुके हैं वो लोग एलिजिबल ही नहीं हैं, और जो लोग एक साल का एक्सपीरियंस कहीं से गेन कर चुके हैं वो लोग भी एलिजिबल नहीं हैं। अगर कोई भी कैंडिडेट अपना जो एप्लीकेशन है वो 14 जनवरी 2022 के बाद जमा करता है या अप्लाई करता है, उसका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो चलिए अब मैं बात कर लेता हूँ इसके सिलेक्शन मैथोलॉजी की। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, इसका जो इंटरव्यू होगा वो जनवरी 2022 में रखा जाएगा।
अब जो मेरिट लिस्ट होगी वो बनाई जाएगी इंजीनियरिंग डिग्री के स्कोर से, और जो स्कोर जो इंटरव्यू में उन्होंने प्राप्त किए होंगे उन स्कोर से उनका मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। और अगर हम बात करते हैं फाइनल ऑफर लेटर की, तो वो उन्हें तभी दिया जाएगा तब वो अपना मेडिकल जो टेस्ट होगा HPCL की तरफ से जो लिया जाएगा उसको क्लियर कर लेंगे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि इस एप्लीकेशन को अप्लाई कैसे करना है। तो सबसे पहले आपके पास नैट्स पोर्टल होगा, आपके पास एक यूज़र आईडी और ईमेल आईडी एंड पासवर्ड भी होगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले नैट्स पोर्टल में जाके लॉगिन करेंगे। वहाँ पर आपको एस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट में जाना है, तो फाइंड एस्टेब्लिश में आपको क्लिक करना है। तो वहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिखेंगे, एक प्रेफरेंसेस दिखेगा और एक एस्टेब्लिशमेंट नेम दिखेगा। आपको एस्टेब्लिशमेंट नेम में जाके क्लिक करना है। जब आप एस्टेब्लिशमेंट नेम में जाके क्लिक करेंगे तो वहाँ आप टाइप करेंगे Hindustan petroleum corporation limited. Type करने के बाद ये वैकेंसी आपको वहाँ पर शो होने लगेगी। आप जस्ट अप्लाई का बटन वहाँ पर दबाएंगे तो आपका फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। बट अप्लाई करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अप्लाई करने से पहले आप अपने जो नैट्स पोर्टल है उसमें सभी चीज़ें को वेरीफाई कर लीजिए कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट, एजुकेशनल बैकग्राउंड, जो पर्सनल क्रेडेंशियल है वो आपने सही भर रखी है या नहीं भर रखी है, क्योंकि इसी के कारण ही कुछ लोगों का जो इंटरव्यू लेटर है वो आता ही नहीं है, कॉल लेटर। इसीलिए वो लोग पूछते हैं कि मेरा सर कॉल लेटर नहीं आया, मैं क्या करूं, मेरी हेल्प कीजिए। तो यही कारण होता है कि वो नैट्स पोर्टल में अपनी जानकारी सही से नहीं भरते हैं, इसीलिए उनको कॉल लेटर नहीं आता है। तो प्लीज़ अपनी जानकारियाँ जो है नैट्स पोर्टल में अच्छे तरीके से भरिए और वो सही होनी चाहिए बिल्कुल।
और हाँ, एक और बात, जितने भी कैंडिडेट्स सेलेक्ट किए जाएंगे इस अप्रेंटिसशिप में उन सभी की पोस्टिंग विशाखापट्टनम में होगी, जहाँ पर visakh refinery लिमिटेड है। और आपको कहीं पे भी हार्ड कॉपी भेजने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपका इंटरव्यू कॉल लेटर जो आएगा वो नैट्स पोर्टल पर ही आएगा, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए वो आपको मेल करेंगे या तो मोबाइल नंबर पर आपको मैसेज भेजेंगे। जो भी कैंडिडेट इस अप्रेंटिसशिप के लिए चुने जाएंगे या तो सेलेक्ट किए जाएंगे वो सभी नैट्स पोर्टल के थ्रू ही सेलेक्ट किए जाएंगे। इसके लिए उन्होंने ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर भी दे रखा है अपना। अगर आपको कोई क्वेरी या फिर कोई क्वेश्चन हो आप ईमेल कर सकते हैं उन्हें और आप फ़ोन नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं उन्हें। परंतु मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप बार बार कॉल करके उन्हें परेशान ना की ना ही कीजिए। आप एक बार में ही अपने सारे डाउट्स क्लियर कर लीजिए वहाँ कॉल नंबर से।
मैं आशा करता हूँ कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। Visakh refinery recruitment 2022 HPCL की तरफ से अप्रेंटिसशिप निकली है, वहाँ पर जाकर आप जाइए और अच्छी तरीके से अप्लाई का बटन दबा दीजिए 14 जनवरी 2022 के पहले। तो मैं अब आपसे मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, good luck and subscribe our channel boost yourself, we inform you better and press the bell icon. You will get all the information about HPCL apprenticeship 2021 as well as 22।